हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको honest User Reviews की नई वीडियो में। सामने आप देख रहे हैं स्टाइलिश, स्पोर्टी और मस्कुलर सा डिजाइन रखने वाली रेनो की तरफ से आने वाली Kiger। इसका नाम टाइगर से इंस्पायर्ड है और आगे से और पीछे से देखने में भाई जो इसका स्पोर्टी और मस्कुलर डिजाइन है ना, वो कस्टमर्स को काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। और ऊपर से इसमें जो कलर्स आते हैं ना यूनिक से, वो इसे और भी ज्यादा स्पोर्टी बना देते हैं। और अगर आप लोग का बजट आठ से दस लाख के बीच में और आप लोग कोई सब कॉम्पैक्ट SUV परचेज करने का मन बना रहे हैं तो ये आप लोगों के लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि अपने ह्यूमन फर्स्ट प्रोग्राम के तहत रेनो ने बेस वेरिएंट से ही सभी गाड़ियों में काफी सारे एडवांस सेफ्टी फीचर देना स्टार्ट कर दिया है, जिनमें traction control, hill start assist, tyre pressure monitoring system, electronic stability control जैसे सेफ्टी फीचर्स शामिल हैं। global NCAP की फाइव में से 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ आने वाली इस कार में आपको काफी ज्यादा स्टाइलिश प्रीमियम डिजाइन भी देखने को मिल जाता है। वेरिएंट्स की अगर बात करूं तो R X E, R X T, R X T optional और आर एक्स जेड, चार वेरिएंट्स इस गाड़ी में आपको देखने को मिल जाते हैं। ये आप इसका R X T second base variant देख रहे हैं और सेकंड बेस वेरिएंट से इसमें आपको भाई काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाता है, रियर कैमरा भी देखने को मिल जाता है। कीमतों की बात करूं तो कीमतें शुरू होती हैं एक्स शोरूम 6.50 लाख से और टॉप मॉडल की कीमत है एक्स शोरूम 11.23 लाख रुपीस। की से स्टार्ट कर लेते हैं तो भाई इस तरीके से स्मार्ट की देखने को मिल जाती है, lock unlock, follow me headlamp और बूट ओपनिंग के बटन के साथ। इस की की एक खासियत है भाई, जब आप इस कार, अ, की को गाड़ी के एक मीटर की डिस्टेंस तक ले जाते हैं तो गाड़ी अपने आप अनलॉक हो जाती है। जब आप दूर जाते हैं तो गाड़ी लॉक भी हो जाती है। और कुछ इस तरीके से पूरा फ्रंट लुक होने वाला है। इसमें आपको थ्री डी ग्राफिक क्रोम फिनिश के साथ पूरी ग्रिल्स देखने को मिल जाती है। बीच में देखो रेनो का बड़ा सा लोगो भी देखने को मिल जाएगा। और हेडलैम्प्स की बात करूं तो इसमें प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलैम्प्स आते हैं, लेकिन अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो भाई उसमें बुगाटी शेरॉन जैसे दिखने वाले हेडलैम्प्स आते हैं और वो भी ऑक्टागोनल प्योर विजन एलईडी के साथ। और नीचे आपको फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलता है, लेकिन थोड़ी हाउसिंग सी दी गई है, डिजाइन देखने को मिल जाता है, एलईडी डीआरएल्स देखने को मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ। और फ्रंट लुक से बात करूं तो फ्रंट का अच्छा सा लुक है। यहाँ पे बोनट पे भी देखो डिजाइन देखने को मिल जाता है, वॉशर देखने को मिल जाता है, दो वाइपर्स भी देखने को मिल जाते हैं। हालांकि ये रेन सेंसिंग वाइपर तो नहीं है, लेकिन भाई बढ़िया सा लुक तो दे ही देते हैं। और ये आप इसका ब्लू कलर देख रहे हैं, इसके अलावा black, brown, brown, grey, white, silver, red, total छह कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा डुअल टोन में भी गाड़ी आती है। कुछ इस तरीके से साइड प्रोफाइल है। साइड प्रोफाइल की बात करूं तो 3.9 मीटर लेंथ है, 1.7 मीटर विड्थ है, 1.6 मीटर हाइट है, व्हील बेस 2500 mm का है, कर्व वेट 1012 केजी के आसपास, स्टैंडिंग रेडियस 5.02 मीटर है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करूं तो 205 mm के आसपास इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। तो ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी डिसेंट सा देखने को मिल जाता है। नेक्सॉन की बात करूं तो 207 mm का उसमें मिलता है, तो उसी के आसपास का मिल जाता है। यह है इसके 16 इंचेस के steel wheel second base variant देख रहे हैं तो उसमें आपको स्टील व्हील मिलते हैं with company fitted wheel cover. और सस्पेंशन की बात करूं तो आगे लोअर ट्रांसवर्स लिंक के साथ मैकपर्सन स्टड सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे कॉइल स्प्रिंग के साथ ट्विस्ट बीम एक्सल देखने को मिल जाते हैं। व्हील आर क्लैडिंग है, यहाँ पे फेंडर पे भी डिजाइन देखने को मिल जाता है।
और यहाँ पे उस साइड अगर देखें तो RXT की बैजिंग है, टॉप वेरिएंट में RXZ की बैजिंग आती है। ब्लैक कलर के ORVM मिलते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, ऑटोमेटिक फोल्डेबल होने वाले हैं। और पियानो ब्लैक कलर की फिनिश में ही आपको चारों डोर हैंडल्स भी देखने को मिल जाएंगे। वैसे तो कीलेस एंट्री का फीचर नहीं आता है, लेकिन भाई जो इसका कार्ड है ना वो भी कीलेस एंट्री की तरह ही काम करता है। और यहाँ पे 50 केजी तक की लोड कैपेसिटी के साथ आपको रूफ रेल्स देखने को मिल जाती है। सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ तो global NCAP ने एडल्ट में 5 में से 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग इस कार को दी हुई है और चाइल्ड में 5 में से 3 स्टार की सेफ्टी रेटिंग इस कार को मिल चुकी है। और इसमें आपको 4 airbag, ISOFIX child seats mount feature देखने को मिल जाता है, ABS with EBD आता है, traction control, crash sensor, electronic stability control और hill start assist, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock और आगे की सीट बेल्ट्स आपको प्री टेंशन और लोड लिमिटर्स के साथ देखने को मिल जाएंगी। कुछ इस तरीके से रियर लुक है। सी शेप्ड आपको स्प्लिट एलईडी टेल लैंप्स देखने को मिल जाते हैं विद टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट के साथ। भाई ये रात को जलते हुए एकदम प्यारे से लगते हैं और यहाँ पे रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। नीचे आपको 3 रियर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, स्किड प्लेट देखने को मिल जाती है, काफी मस्कुलर सा फील देती है इसको, प्रॉपर एकदम बढ़िया एसयूवी वाला। और रेनो की बैजिंग यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, ये Kiger की बैजिंग है, रेनो का लोगो है जिसके नीचे आपको रियर कैमरा फिटेड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे भी रेनो की बैजिंग है, रियर वाइपर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको डिफॉगर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिल जाते हैं। NISSAN magnite में भाई देखो बेस वेरिएंट से ही रियर वाइपर, डिफॉगर वगैरह दोनों ही मिलते हैं, तो वो थोड़ा वैल्यू फॉर मनी ज़्यादा बन जाती है। लेकिन इसका जो कलर है और इसका जो रियर डिज़ाइन है वो मुझे लिटरली ज़्यादा अच्छा लगता है। 405 लीटर का भाई बूट स्पेस मिल जाता है आपको Renault Kiger में। अदर गाड़ियों की बात करूं तो नेक्सॉन भी 350 लीटर का बूट स्पेस देती है, वेन्यू भी 350 लीटर का देती है, तो भाई इसमें अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है। और 16 इंचेस का स्पेयर व्हील भी आपको देखने को मिल जाता है। 2-3 किलो तक की वेट कैपेसिटी के साथ आपको हुक्स देखने को मिल जाते हैं। एक चीज यहाँ पे मुझे मिसिंग दिखी भाई, पार्सल ट्रे तो है लेकिन कोई लाइट की सुविधा नहीं दी गई है, तो लाइट की सुविधा भी होनी चाहिए। कुछ इस तरीके से पूरा interior होने वाला है। आइए रियर साइड ड्राइवर डोर की बात कर लेते हैं, sorry rear side passenger door की बात करूं तो आपको यहाँ पे ब्लैक कलर की और रोज गोल्ड कलर की फिनिश के साथ पूरा interior देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखो रोज गोल्ड कलर है और चारों स्मार्ट पावर विंडो देखने को मिलती है। यहाँ पे स्पीकर्स 4 मिल जाते हैं दो ट्विटर के साथ। और यहाँ पे देखिए अपॉस्ट्री की बात करूं तो फैब्रिक अपॉस्ट्री मिलती है जिसमें आपको थोड़ा सा रोज गोल्ड वाला डिजाइन भी देखने को मिल जाएगा और ये थोड़ा चमक भी रहा था। आईएसोफिक चाइल्ड सीट्स माउंट के साथ ये सीटें आती हैं। 60-40 स्प्लिट सीट्स आपको सेकंड बेस वेरिएंट में मिल रही है भाई। एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी देखने को मिल जाते हैं भाई, एकदम तगड़ा वैल्यू फॉर मनी। ये, ये, ये जो Renault Kiger का आप कोई वैल्यू फॉर मनी कहें, कहेंगे तो RXT जो है इसका वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। और कुछ इस तरीके से इसमें डैशबोर्ड है और रियर में भी आपको हेलोजन में केबिन लाइट्स देखने को मिल जाती हैं। ड्राइवर साइड डोर की बात करूं तो इसमें भी आपको पियानो ब्लैक कलर की फिनिश के साथ डोर हैंडल्स मिलते हैं और यहाँ पे ये देखिए पूरा interior देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रोज गोल्ड कलर है, थोड़ा सा डिजाइन देखने को मिल जाता है। चारों ही आपको पावर विंडो देखने को मिलती है, जिसमें जो ड्राइवर साइड वाली विंडो है वो ऑटो अप डाउन है और ओ के कंट्रोल वगैरह देखने को मिल जाते हैं। सेकंड बेस वेरिएंट में ही आपको electrically adjustable automatic foldable ORVM मिलते हैं। Six way adjustable manual seats देखने को मिल जाती हैं भाई ड्राइवर की सीट, और यहाँ पे पैडल्स वगैरह दिए गए हैं और कुछ इस तरीके से पूरा interior होने वाला है। आइए अंदर चल के इसके interior के बारे में जान लेते हैं। और कुछ इस तरीके से पूरा interior है भाई। सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है इसमें जो रेनो की गाड़ी में डुअल ग्लोव बॉक्स आते हैं। स्टार्ट स्टॉप बटन की पोजीशनिंग यहाँ पे दी गई है, इसको जब आप दबाते हैं तो इसमें आपका स्वागत करता है सेवन इंचेस का टीएफटी डिस्प्ले के साथ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि दिखाएगा digital speed, RPM, outside temperature, coolant temperature, fuel level, gear shift indicator, service interval, setting, range, average. और यहाँ पे जो डंडा सा दिया है इसको दबा के ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। और यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील दिया हुआ है, flat bottom, piano black colour की फिनिश यहाँ पे दी गई है। रेनो का लोगो बीच में देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड में सोर्स, वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह के बटन है, कॉल पिकअप डिस्कनेक्ट के बटन है। राइट साइड कुछ भी नहीं मिलता है। टॉप वेरिएंट में यहाँ पे क्रूज कंट्रोल के बटन आते हैं, हेडलैम्प के कंट्रोल है, वाइपर के कंट्रोल है। यहाँ पे मैनुअल लेवलाइजर स्विच दिया है हेडलैम्प की इंटेंसिटी को कंट्रोल करने के लिए। तो इसके जो है उसकी जो पोजीशनिंग है वो काफ़ी बेकार सी लगी है। इसी के वेंट्स के चारों ओर भी आपको रोज गोल्ड कलर की फिनिश देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे इसका 8 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है जो कि फ्लोटिंग होने वाला है। और ये सपोर्ट करता है radio, media, vehicle setting, smartphone integration. और इसमें आपको स्मार्टफोन इंटीग्रेशन की बात करूँ तो एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले वगैरह दिखाता है, सपोर्ट करता है ब्लूटूथ, एफएम, यूएसबी और ड्राइविंग इन्फॉर्मेशन इसमें आप देख सकते हैं। इको कोचिंग, इको सेंसिंग वगैरह दिखाता है। से, सेटिंग में आप जाते हैं तो वॉल्यूम, लाउडनेस और काफ़ी डिस्प्ले सेटिंग, सिस्टम सेटिंग वगैरह इसमें दिखाता है। लैंग्वेज वगैरह सेट कर सकते हो। यहाँ पे इसी के वेंट्स दिए गए हैं। इसके नीचे आपको hazard light, door lock unlock का बटन दिया गया है। यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ का बटन है। मैनुअल आपको एसी देखने को मिल जाता है। वहीं अगर आप उसमें NISSAN magnite में जाते हो तो उसमें सेकंड बेस वेरिएंट में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी आता है। और यहाँ पे एक डीसी सॉकेट देखने को मिल जाता है। यह इसका five speed manual gear box. Automatic में जाते हो तो भाई इसमें आपको सीवीटी गियर बॉक्स का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर भी भाई स्लाइडिंग, यहाँ पे स्पेस देखने को मिल जाता है। आर्मरेस्ट के नीचे भी स्पेस है। स्पेस मैनेजमेंट तो इतना तगड़ा है भाई, बूट स्पेस 405 लीटर का देने के बाद भी कहीं भी आपको सेकंड रो में लेग रूम या हेड रूम कम नहीं देखने को मिलेगा। और ये भाई डुअल ग्लव बॉक्स, ये तो रेनो की खासियत है। नीचे वाले ग्लव बॉक्स में भी देखो काफी सारा स्पेस है, टैबलेट होल्डर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, कार्ड होल्डर। आईआरवीएम की बात करूं तो मैनुअल आईआरवीएम देखने को मिलता है, ऑटोमेटिक यहां पर आपको नहीं मिलता है। टॉप वेरिएंट में भी ऑटोमेटिक नहीं आता है। केबिन लाइट्स आपको हेलोजन में देखने को मिल जाती हैं। और ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर में कोई भी नहीं मिरर मिलता है, ना ही कोई लाइट देखने को मिलती है। लेकिन पैसेंजर साइड आपको मिरर तो देखने को मिल जाएगा, लेकिन लाइट देखने को नहीं मिलती है। दो साल पचास हजार किलोमीटर तक की वारंटी देता है Renault Kiger के ऊपर। आइए इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यह है इसका 1000 CC inline three cylinder MPFI Renault energy petrol engine जो कि जनरेट करता है 71 bhp की पावर और 96 एनएम का टॉर्क। कंपनी क्लेम करती है 19 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज इसके 40 लीटर के फ्यूल टैंक से। इसके अलावा अगर आप सीवीटी उसमें टर्बो में जाते हैं तो उसमें एक सौ बावन एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाता है और मैनुअल में 20 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज कंपनी क्लेम करती है और सीवीटी में 17 किलोमीटर लीटर का माइलेज 1000 सीसी टर्बो इंजन से क्लेम किया जाता है। तो दोस्तों ये थी पूरी Renault Kiger. अगर आप लोग 2023 में कोई सब कॉम्पैक्ट एसयूवी परचेज करने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो शायद आपकी हेल्प करेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।